सो नमस्कार दोस्तों, बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel पर। दोस्तों आज के वीडियो में हम बात करने वाले हैं, अगर आप एंड्रॉयड मोबाइल यूज़ करते हैं और आप जो है Play Store से किसी भी एप्लीकेशन को इंस्टॉल करने का ट्राई करते हैं, जब आप उस पर क्लिक करते हैं तो आप यहाँ पर देखते हैं आपका जो आ, कोई भी एप्लीकेशन है वो इंस्टॉल नहीं हो पाती है। यहाँ पर या तो वहाँ पर पेंडिंग दिखाता है या फिर वो ऑटो बैक हो जाता है कुछ इस तरह से, या फिर वो सिर्फ घूमता रहता है। आप यहाँ पर कोई भी एरर देख पाएंगे, कांट इंस्टॉल कुछ भी ऐसा लिखा आ सकता है यहाँ पर आपको। आप जो है बहुत परेशान हो चुके हैं, अपने Play Store में किसी भी एप्लीकेशन को इंस्टॉल नहीं कर पा रहे हैं। आपको जो है बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम आ रही है किसी भी एप्लीकेशन को इंस्टॉल करने में। तो आज के वीडियो में आपको बताने वाला हूँ कैसे आप जो है Play Store की इस प्रॉब्लम को दूर कर सकते हैं और किसी भी एप्लीकेशन को ईज़िली इंस्टॉल कर सकते हैं। तो इस वीडियो में एंड तक बने रहिएगा। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक कर देना और चैनल को सब्सक्राइब कर देना। तो यहाँ पर कोई भी प्रॉब्लम हो सकती है आपको, जैसे पेंडिंग की प्रॉब्लम, या फिर आपका जो यहाँ पर घूमता ही रहता है, या फिर आप जो इंस्टॉल पर क्लिक करते हैं तो वो ऑटो बैक हो जाता है। कोई भी प्रॉब्लम हो, X Y Z can't can't install के प्रॉब्लम आ चुकी है, तो आपको क्या करना है वही मैं आपको बताऊंगा इस वीडियो में। सभी का आपको एक ही सॉल्यूशन मैं आपको बताने वाला हूँ, सेम सॉल्यूशन रहेंगे। तो सबसे पहले प्रॉब्लम आती है आपकी नेटवर्क की वजह से। तो आपको सिंपल सा एक काम करना होगा। सबसे पहले तो आपको एयरप्लेन मोड जो होता है आपका, जिसको हम फ्लाइट मोड बोलते हैं, उसको यहाँ पर एक बार अनेबल कर देना है। जैसे ही आप अनेबल करेंगे, आप देखेंगे आपके जो ऊपर नेटवर्क्स होते हैं वो चले जाएंगे। और नेटवर्क जाने के बाद जो है यहाँ पर आपका नेटवर्क फिर से रिफ्रेश होकर आएंगे जब आप इसको बंद कर देंगे, फ्लाइट मोड को बंद करेंगे। देख सकते हैं मैंने एयरप्लेन मोड जो है बंद किया है और मेरे नेटवर्क जो है वो रिफ्रेश होकर आ चुके हैं। अगर मेरी नेटवर्क से रिलेटेड प्रॉब्लम होगी तो वो यहाँ से सॉल्व हो जाएगी। तो सबसे पहला काम आपको यही करना होगा। अगर आपकी प्रॉब्लम फिर भी सॉल्व नहीं होती है, सेम एज it is बनी रहती है, प्रॉब्लम आती है आपको इंस्टॉल करने में Play Store से, तो उसके बाद आपको क्या करना है, Play Store को ओपन करना है। ओपन करने के बाद ऊपर आप प्रोफाइल देख सकते हैं, यहाँ पर जो भी आपने अकाउंट लॉगिन किया उस पर क्लिक करिए। क्लिक करने के बाद आपके सामने ये ओपन हो जाएगा कुछ इस तरह से। तो अब यहाँ पर आपको सेटिंग पर क्लिक कर लेना है। सेटिंग करने के बाद आपके सामने बहुत सारे ऑप्शंस निकल कर आ जाते हैं। अब यहाँ पर आपको सबसे ऊपर जनरल का ऑप्शन देखने को मिलता है, जनरल पर आपको क्लिक कर देना है। अब यहाँ पर आपको फिर से बहुत सारे ऑप्शंस देखने को मिल रहे हैं। सेकंड नंबर पर आपको ऑप्शन मिल जाता है अकाउंट एंड डिवाइस प्रेफरेंसेस, इस पर आपको क्लिक करना है। यहाँ पर क्लिक करने के बाद आपके सामने कुछ इस तरह से ओपन हो जाएगा ये पेज। अब यहाँ पर आपको क्या करना है गाइज, देख सकते हैं नीचे आएंगे तो आपके सामने हिस्ट्री का ऑप्शन मिल जाता है। देख सकते हैं यहाँ नीचे आया हिस्ट्री, हिस्ट्री के नीचे लिखा हुआ है क्लियर डिवाइस सर्च हिस्ट्री। तो यहाँ पर आपको क्लियर डिवाइस सर्च हिस्ट्री पर क्लिक करना है और यहाँ से इसकी हिस्ट्री को क्लियर कर लेना है। मैंने क्लियर कर दिया है, सर्च हिस्ट्री क्लियर्ड। क्लियर करने के बाद then back आना है। अब बैक आने के बाद आपको क्या करना है गाइज, यहाँ पर बहुत सारे ऑप्शंस फिर से आपको देखने को मिल जाएंगे।
सो गाइस, जो सेकंड ट्रिक है उसमें आपको क्या करना है, प्रोफाइल पर फिर से आना है, सेटिंग पर आना है। पहले हम जनरल में गए थे, अब आपको अबाउट पर क्लिक करना है। अबाउट पर क्लिक करने के बाद नीचे आप देख पाएंगे आपको ऑप्शन मिल जाता है play store वर्जन। यहाँ पर आपके नीचे मिल जाता है अपडेट play store, देख सकते हैं यहाँ पर अपडेट play store लिखा हुआ है। तो यहाँ पर आपको अपडेट कर लेना अपने play store को, क्योंकि कई बार टेक्निकल इशू होने की वजह से आप जो है यहाँ पर प्रॉब्लम में आ सकते हैं, तो इसको अपडेट कर लें। जैसे ही आप अपने play store को अपडेट कर लेंगे यहाँ पर क्लिक करने के बाद, तो आपकी जो प्रॉब्लम है सॉल्व हो जाएगी गाइज। जैसे ही यहाँ पर जो है ये अपडेट हो जाएगा। अगर आपकी problem as it is same बनी रहती है तो उसके बाद आपको लॉन्ग प्रेस करना है अपने play store पर, और यहाँ पर आपको ऑप्शन देखने को मिलेगा ऐप इन्फो का। ऐप इन्फो पर आपको क्लिक कर लेना है। क्लिक करने के बाद आपको जो है स्क्रॉल करना है नीचे, और यहाँ पर क्लियर डेटा आप देखने को मिल जाएगा आपको, या फिर सबसे ऊपर स्टोरेज, स्टोरेज पर आपको क्लिक कर लेना है। यहाँ पर क्लियर डेटा पर आपको क्लिक करना है। Then उसके बाद इसका क्लियर कैच करना है। क्लियर कैच करने के बाद काम नहीं बनता तो फिर इसका क्लियर ऑल डेटा कर दीजिएगा। जैसे ही यहाँ पर आप क्लियर डेटा करेंगे आपकी प्रॉब्लम हंड्रेड परसेंट सॉल्व हो जाएगी। सो गाइस, बस आज की वीडियो में आपको यही बताना था। होप आपको सब कुछ समझ आ चुका है। वीडियो अच्छी लगी तो लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Till then bye, take care, love you all.